आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चाशनी वाले मालपुए की रेसिपी। वैसे तो मालपुए दो तरह के बनते हैं, चाशनी वाले और बिना चाशनी वाले, लेकिन आज मैं बनाऊंगी चाशनी वाले। हम इस तरह से बनाएंगे जिससे चाशनी एकदम मालपुए के अंदर तक जाएगी। हमारा जो malpua है एकदम रसीला बनकर तैयार होगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं सरोज, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लिया है एक कप मैदा। आप इसकी जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, मैंने मैदा लिया है। उसी कप से मैं फिर से लूँगी आधा कप Suji. Suji से मालपुए बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो आप चाहे तो डालें या इसे स्किप भी कर सकते हैं। सिर्फ गेहूं के आटे से या मैदे से बना सकते हैं, आपके ऊपर है। साथ ही मैं डालूँगी इसमें तीन से चार चम्मच मिल्क पाउडर। आप इसकी जगह खोआ भी डाल सकते हैं या कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं या घर की फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं। कुटी हुई सौंफ, कुटी हुई इलायची पाउडर, अब इसे मिला लेंगे। आप चाहें तो इलायची पाउडर को चाशनी में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहीं डाल दिया, चाशनी में नहीं डालूँगी। अब इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। यहाँ पर अच्छे से मिला लिया है। इसमें मैं डालूँगी कुछ ड्राई फ्रूट। आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। दूध आप एक बार ना डालें, वरना जो है बेटर में लम्स आ जाएगा घोल में। तो हम इसे थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा दूध करके डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। हमें ज़्यादा ना मोटा घोल चाहिए ना ज़्यादा पतला, हमें मीडियम थिकनेस का घोल चाहिए। तो आप इसे अच्छे से मिलाएं ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना बचे। ये देखिए मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है। हमारा जो डो है तैयार हो चुका है। थोड़ा सा दूध बचा है। अब इसे हम साइड में रखेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पर। इसे रख देंगे हम। तब चलते हैं, तब तक हम चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ मैंने गैस पे एक पैन रखा है, उसमें एक कप मैंने चीनी डाला है। उसी कप से एक कप पानी हम लेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़े से केसर के धागे, जिससे चाशनी का जो कलर है थोड़ा अच्छा आ जाएगा। आप इसे इसके बिना ही बना सकते हैं या थोड़ा सा फूड कलर डाल दीजिए। ये देखिए चाशनी बहुत ही अच्छे से उबल रही है। हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, बस थोड़ी सी चिपचिपी चाशनी चाहिए।
ये देखिए मेरी चाशनी जो है बन के तैयार हो चुकी है। आप हाथों की मदद थोड़ा इसको चेक कर लें। चिपचिपी चाशनी अगर हो गई है तो हमारी चाशनी जो है तैयार है। ये देखिए कोई तार नहीं बन रहा है, बस जो चाशनी है थोड़ी सी चिपचिपी लग रही है, बस हमारी चाशनी जो है बन के तैयार हो चुकी है। गैस को बंद करेंगे, इसे साइड में रखेंगे। तो चलिए देखते हैं अपना घोल भी हमारा तैयार हो चुका होगा। इसे एक बार फेंट लेंगे। यहाँ पर अच्छे से फेंट लिया है। आप चाहें तो इसे पूरी रात भी रख सकते हैं, लेकिन सॉरी दोस्तों मैंने इसमें थोड़ा सा सोडा डाला था, जो हम बेकिंग सोडा भी बोलते हैं। इससे जो मालपुए हैं फूले फूले बनेंगे। मैं कैमरा चालू करना भूल गई थी। अगर आपको सोडा नहीं डालना है तब इसे पूरी रात ऐसे ही रख सकते हैं और सुबह बनाएं। चलिए इसे हम फ्राई करेंगे। गैस पे मैंने तेल रखा है, तेल हमारा गर्म है, एक बार चेक कर लेंगे थोड़ा सा डो डाल के, जिससे कि आपने देखा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब कोई भी कप या कटोरी या कलछी लीजिए और जिसमें हम डालेंगे अपना डो। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे, यहीं फ्लेम को लो करेंगे और दोनों साइड से इसे हम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारे फूले फूले मालपुए हैं। सोडे की वजह से जो malpua एकदम फूला फूला बना है। तो आप चाहें तो इसे पूरी रात रखें या सुबह घोल के शाम को बनाएं तो भी मालपुए आपके फूले फूले बनेंगे बिना सोडा के ही। तो इसे हम निकाल लेंगे तेल से, एक्स्ट्रा तेल निचोड़ते हुए। हमारे यहाँ पे एक malpua तैयार है। ऐसे ही हम बाकी के सारे मालपुए बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने मालपुए को तेल में फ्राई किया है। आप चाहें तो इसे घी में करें, घी में बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने इसे तेल में किया है। सेम प्रोसेस से हम अपने दूसरे मालपुए भी तैयार कर लेंगे दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने तक। ये देखिए हमारा दूसरा malpua जो है बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें का जो एक्स्ट्रा तेल है हम निचोड़ते हुए malpua को निकाल लेंगे। ये देखिए हमारे मालपुए हैं जो फूले फूले बनकर तैयार हैं। अब ऐसे ही हम बाकी के मालपुए बना लेंगे। चाशनी भी हमारी ठंडी हो चुकी थी, मैंने इसे गर्म किया था। चाशनी हमारी तैयार है। अब इसमें अपने मालपुए डालेंगे। मालपुए भी गर्म है और चाशनी भी गर्म है। अब एक एक मालपुए इसमें हम डाल देंगे और तीन से चार मिनट इसमें हम रहने देंगे। गर्म चाशनी से ये होगा कि जो चाशनी है अंदर तक जाएगी मालपुए में बहुत ही अच्छे से सोखेगी। तो चाशनी को थोड़ा आप गर्म ही कर ले। ये देखिए मैंने इसे तीन से चार मिनट से ही छोड़ देंगे, ऊपर से चाशनी डाल देंगे। तो मैंने इसे तीन से चार मिनट रखा था। हमारे मालपुए हैं तैयार हो चुके हैं, इसे निकाल लेंगे।
बहुत ही अंदर तक इसमें चाशनी गई है, बहुत ही रसीले बने हमारे मालपुए। ऐसे ही हम बाकी के मालपुए को भी चाशनी में डिप कर देंगे और तीन से चार मिनट से हम ऐसे ही रहने देंगे चाशनी में। तीन चार मिनट बाद इसे हम निकाल लेंगे चाशनी से। हमारा चाशनी वाला जो मालपुआ है बन के तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे इंजॉय कीजिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। आप सब इसे ज़रूर ट्राई करें। तो तैयार है मैंने बहुत ही टेस्टी मालपुए। मैंने इसे थोड़े ड्राई फ्रूट सजा दिया है। एक बार मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए मालपुए में कितनी जो है चाशनी अंदर तक गई है और हमारे मालपुए जो है कितने सॉफ्ट बने हैं। यहाँ पर हमारे बहुत ही टेस्टी मालपुए बन के तैयार है। आप सभी से ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटे का बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपको कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलती हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।